ग्रो करना चाहते हो लाइफ में, खुशियां चाहिए, जीवन में तरक्की चाहिए, जीवन में वो सब कुछ आप पाना चाहते हो जो आपके मन के अंदर दबा हुआ होता है, दबा हुआ है, होता है ना ऐसा, अपनी इच्छाओं को पूरा करना चाहते हो, चाहते हो ना, हम सभी चाहते हैं दोस्तों कि जो भी हमारी इच्छाएं हैं, जो भी हमारे मन के अंदर है, वो सब कुछ पूरा हो जाए और वो पूरा होगा दोस्तों। आज आपके सारे सपने सच होने वाले हैं। हाय एवरीवन, मैं Lucky Lovey Mom आपका welcome करती हूँ आपके ही चैनल में। कहिए दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब बहुत बहुत बढ़िया होंगे और हमेशा खुशी रहेगा। दोस्तों आज है shrad poornima और आज होने वाले हैं आपके सपने सच। हाँ जी दोस्तों, तो आज पूरे होने वाले हैं आपके सपने। आपको सिर्फ एक काम करना है। अब क्या है वो एक काम, वीडियो में एंड तक बनी रहेगा। हमेशा की तरह वीडियो आपके लिए यूजफुल और मोटिवेशनल होने वाली है। दोस्तों सपने, जो कि हम दिन रात सपने देखते ही देखते हैं और सपने ही हमें जिंदा रखते हैं, सच्चाई यही है। जो इंसान सपने नहीं देखता, जिंदगी में संघर्ष नहीं करता और कुछ करने की उसके अंदर ताकत ही नहीं है या फिर वो हार मान बैठा है। हर इंसान अपनी जिंदगी में एक मुकाम हासिल करना चाहता है, अपनी एम को पाना चाहता है, अपने गोल तक पहुंचना चाहता है, लेकिन वो पहुंचे तो पहुंचे कैसे? नहीं पहुंच पा रहे हो ना आप। क्यों? क्योंकि उसका एक बहुत बड़ा रीजन है और वो रीजन है आपका खुद के प्रति विश्वास ना होना। हाँ जी दोस्तों, आपको कोई नहीं रोक रहा है, आपकी मंजिल बहुत करीब है, लेकिन पता है क्या हो रहा है, आप हिम्मत हार रहे हो। आपको खुद के ऊपर विश्वास है ही नहीं कि मैं वो काम कर पाऊंगा या कर पाऊंगी। जिस दिन आप खुद के ऊपर बिलीव कर लेंगे, जिस दिन आप ये मान लेंगे कि मैं भी अपनी लाइफ में कुछ बन सकता हूं या बन सकती हूं, उसी दिन उसी दिन से आप अपने एम के प्रति बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाएंगे, आपको बिलीव हो जाएगा उस चीज पर। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने ऊपर बिलीव करना है बहुत ज्यादा। ये नहीं कि हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड से भी ज्यादा अपने ऊपर बिलीव करके चलिए कि हाँ मैं वो सब काम अपनी लाइफ में कर सकती हूँ। चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आते हैं मेन बात पर कि दोस्तों आज है shrad poornima और आज के दिन ना आपके होंगे सारे सपने सच। तो सबसे पहले तो सपने देखते रहिए, जो भी आपके सपने हैं उनको देखते रहिए और उनको पूरा करने में लग जाइए। जो भी आपकी उम्र है, अठारह, उन्नीस, तीस, पैंतीस, पचास, साठ, जो भी उम्र है, क्योंकि सपने देखने की कोई उम्र नहीं होती और सपने पूरे करने की भी कोई उम्र नहीं होती। तो जो भी आपके सपने हैं, जो भी आपकी इच्छाएं हैं, जो भी आपके मन के अंदर है, वो सब पूरा होगा आज के दिन। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने ऊपर विश्वास करना है कि हाँ मैं ये चीज कंप्लीट कर सकती हूँ, हाँ मेरे साथ भी अच्छा होगा। पता है हम लोगों की सबसे खराब आदत क्या होती है? अपने ऊपर विश्वास ना करना, दुनिया भर की कमियां अपने ऊपर लेके बैठ जाना, दुनिया भर में जो भी चीजें हो रही हैं उसका उसका जिम्मेदार खुद को मान के रखना, यानी कि ये कह देना कि हमारे साथ तो कुछ अच्छा होगा ही नहीं, वहां कुछ गड़बड़ हो रही है तो हो सकता है वो हमारी लाइफ में भी हो जाए, उसने उसके साथ ऐसा किया तो हो सकता है मेरे फैमिली मेंबर्स भी मेरे साथ ऐसा करें। यानी कि सब कुछ जो दुनिया में हो रहा है वो अपने ऊपर सोचना उस चीज को, और हो कुछ नहीं रहा लेकिन सोच आप रहे हैं। और सोच क्या रहे हैं आप? आप सोच रहे हैं नेगेटिव। आप कुछ अच्छा तो नहीं सोच रहे ना, इसमें क्या अच्छा है भाई? देखिए हम पता सोचते किसके बारे में हैं, हम उसके बारे में सोचते हैं जो इस दुनिया में है ही नहीं, यानी कि जो होता ही नहीं है, जो कि इनविजिबल होता है, जो हमको दिखता ही नहीं है, हम उन चीजों के बारे में सोचते हैं। क्या हमें भविष्य दिख रहा है? नहीं दिख रहा ना। पता नहीं क्या हो भविष्य में, हो सकता है हमारी जिंदगी की काया पलट हो जाए, हो सकता है बहुत अच्छा हो जाए, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी। लेकिन हम आज अच्छी रोटी दाल चावल खा रहे हैं, अच्छा खाना खा रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, लेकिन पता है हम आज क्या सोच रहे हैं कि ये कल हो गया तो, हम कहीं जा रहे हैं ये हो गया तो, हमने वहां पे कुछ खाया पिया उसमें उन्होंने कुछ मिला दिया तो, तो जो है ही नहीं हम उसकी तरफ सारी अपनी एनर्जी भेज दे रहे हैं, की तरफ सारी अपनी अच्छी एनर्जी भेज दे रहे हैं, पॉजिटिव चीजें भेज दे रहे हैं, और वहां से हमें नेगेटिव चीज, नेगेटिव थॉट आ रहे हैं, नेगेटिविटी आ रही है, और वो हमारी प्रेजेंट पर भारी होती जा रही है, हमको दबाती जा रही है, हमारे जो अच्छे विचार आने चाहिए उनको खत्म करती जा रही है। सब कुछ दोस्तों विचारों का खेल है। यहाँ की बुद्धि आपकी सही रहेगी ना तो आप कुछ भी अपने जीवन में कर सकते हैं, मांग सकते हैं। मांगिए, भगवान से मांगिए, भगवान देने के लिए तो बैठे हैं, आप मांगते ही नहीं हो क्योंकि आप ना अपने आप को समझते हो बहुत स्मार्ट, ओवर स्मार्ट। आपको ऐसा लगता है कि मांग मांगना किसी चीज का सोल्यूशन नहीं होता। अरे जो दुनिया को चला रहा है, जिन्होंने जीवन दिया, जिन्होंने ये शरीर दिया, बोलने के लिए वर्ड दिए, जो बोल रहा है वो क्या है? वही तो आत्मा है। शरीर का तो शरीर का क्या है, आज यहाँ तो कल वहां, है ना। तो दोस्तों बिलीव उस पे कीजिए जो है, जो चल रहा है आपकी लाइफ में, जो हो रहा है, और आप कर सकते हैं। सबसे पहले इस बात को मान लीजिए कि जो हो रहा है उस पर आपको बिलीव करना है, जो प्रेजेंट में है उस पर आपको बिलीव करना है, और आपको बहुत बढ़िया बढ़िया सोचना है, बहुत अच्छा अच्छा सोचना है। सपने जो कि हमको परियों के देश में ले जाते हैं, सपने जिसको सोच के हमारे फेस पे स्माइल आ जाती है, आती है ना, सपने जो कि मतलब हमको अंदर से खुश कर देते हैं, है ना। सबके सपने अलग-अलग होते हैं ना। किसी का सपना होता है अच्छी जॉब मिल जाए, किसी का सपना होता है बड़ा सा घर हो, किसी का सपना होता है मेरी फैमिली में सब बहुत तरक्की करें, खुश रहें।
भाई कई लोगों के सपने ना दूसरों के लिए भी होते हैं और माएँ सपना देखती हैं बच्चों के लिए कि उनके बच्चों की जॉब लग जाए, अच्छी नौकरी मिल जाए, अच्छी लाइफ में जिए, संस्कार वाले बच्चे बने। हर किसी की इच्छा होती है दोस्तों, और सारी इच्छाएं ना आज के दिन पूरी होने वाली है। सिर्फ और सिर्फ आपको करना है एक काम, और वो आपने करना है विश्वास। हाँ जी, ये काम ही है, क्योंकि हम ना काम, अगर हम काम बोलेंगे तभी आप करोगे, ठीक है। आपको करना है अपने ऊपर विश्वास, आपको मान लेना है। manifestation तो आप जानते ही हैं दोस्तों, बस ना आपने सोच लिया कि मुझे ये चीज चाहिए तो उसको ना पूरी यूनिवर्स, पूरी कायनात आपकी तरफ भेज देती है। अब हमें विश्वास करने की देरी है कि क्या हम विश्वास कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। पता है जब हम दुखी होते हैं ना तो हमारी पूरी बॉडी दुख की तरफ चली जाती है, और यूनिवर्स भी कहता है, यूनिवर्स भी आपकी तरफ ना आपको उसी तरफ धकेल देता है कि नहीं जा, तूने तो दुखी मांगा था ना, तू दुखी रह। होता है ना ऐसा, जब हम अपनी कोई पास्ट की चीज सोचते हैं, नेगेटिव चीज सोचते हैं, या हम वो सोच लेते हैं कि उसने हमसे ये कहा था, उसने हमसे ये कहा था, तो हमारे दिमाग में एक, हम एक चीज सोचते हैं ना तो पता नहीं कितनी सारी चीजें हमारे दिमाग में आ जाती हैं। अरे मेरे भाई ने भी ऐसा कहा था, अरे मेरी सासू माँ ने ऐसा कहा था, अरे मेरी फ्रेंड ने भी ऐसा कहा था, अरे मेरे पेरेंट्स, मतलब कोई भी एक बंदा छूटता नहीं है, फिर सबकी बातें हमारे दिमाग में आने लगती हैं। फिर आपको ऐसा लगता है कि मेरी लाइफ में तो कुछ अच्छा बचा ही नहीं, किसी ने अच्छा कुछ किया ही नहीं, तो आप क्या हो गए? आप हो गए नेगेटिव। आपने एक बार सोचा, लेकिन क्या हुआ, जैसा आपने सोचा फिर यूनिवर्स ने भी आपको वही चीजें याद दिला दी कि जा तू तो उसी में खुश है, तेरे को तो उसी में जाके राहत मिलती है। तो हम क्यों सोचें, हम मैनिफेस्ट क्यों ना करें, क्यों ना हम खुद सोचें कि भाई अच्छा होगा हमारी जिंदगी में। manifestation पर आप विश्वास कीजिए, विश्वास कीजिए कि जो हम सोच रहे हैं वो होगा। तो क्यों ना हम अच्छा सोचें, क्यों ना आप ये सोचें कि हम अपनी जिंदगी में तरक्की कर रहे हैं, क्यों ना आप ये सोचें कि मैं बहुत खुश हूँ, क्यों ना आप ये सोचें कि मेरी हेल्थ बहुत अच्छी है, क्यों ना हर वक्त यूनिवर्स को थैंक यू बोलें, थैंक यू यूनिवर्स मुझे अच्छी सेहत दे देने के लिए। मानते हैं शरीर है तो बीमारियां चलती ही रहेंगी, लेकिन थैंक यू बोलते जाइए, क्योंकि जब आप किसी का शुक्रिया करते हैं ना, तो जब आपकी, जब आपकी दुआएं पहुंचती हैं, जब आपकी प्रार्थना पहुंचती है, तो वहां से बहुत पॉजिटिव वेव्स आती हैं, वहां से बहुत अच्छी दुआएं आपके लिए आती हैं, आपके लिए बहुत अच्छी विशेष आती हैं। आपके लिए ना आपको एक, आप जैसा चाहते हो वो आपको कायनात बनाने की कोशिश में जुट जाती है। आप इस बात को मान के चलिए। आपको एक छोटी सी एग्जांपल से समझाती हूँ। अभी आप वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, आपके मन के अंदर कुछ चल रहा है, आपने वीडियो क्लिक किया ये सोचकर कि शायद मेरी जिंदगी भी बदल जाए, सोच के किया होगा ना भाई, सब सब लोग अपनी जिंदगी बदलने में लगे हुए हैं, तो आपने सोचा कि पता नहीं क्या है इस वीडियो में, मैं क्लिक करता हूँ या करती हूँ, क्लिक किया आपने, ठीक है। अभी आपकी अभी आपने स्टार्टिंग से कुछ देखा सुना, फिर आपने शायद हट गए। अगर आप हट जा रहे हैं मेरी वीडियो से थोड़ा सा देखकर, इट मीन्स के आप पॉजिटिव माइंड नहीं हैं और आप आप दूर भाग रहे हैं खुद को पहचानने से, आप दूर भाग रहे हैं अपनी लाइफ में जो आप पाना चाहते हैं, आप उससे दूर जा रहे हैं। जब आप इस वीडियो में आगे तक यहाँ तक आ जाएंगे ना, जहां तक मैं भी बोल रही हूँ, इट मीन्स भगवान भी चाहते हैं कि आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ो और आपकी विशेष सारी की सारी पूरी हो जाए, तभी आप मेरी वीडियो पे आए हो। ठीक है, मैं ये वीडियो बना रही हूँ ना, तो ये भगवान का ही आदेश है। ये बस मैं सोच रही हूँ कि हाँ, मुझे उस मुकाम तक जाना है या मुझे वो चीज चाहिए या मुझे वो लाइफ में करना है। तो कदम तो हम अपन देखिए, कदम तो हमें बढ़ाना पड़ेगा ना, लेकिन आपको धक्का देगी यूनिवर्स, आपके सपने पूरे करेगी यूनिवर्स। सिर्फ और सिर्फ आपको सोच में ये बिठा लेना है कि मेरी सारे सपने आज पूरे होंगे। आज आप सोचिएगा कि मुझे लाइफ में चाहिए क्या, मेरे लिए इम्पोर्टेंट किस चीज की है, मैं क्या बनना चाहती हूँ या क्या बनना चाह चाह रहा हूँ, वो सोचिए और भगवान से प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, मैं थैंकफुल हूँ आपने मुझे ये सब दिया, मैं थैंक यू करती हूँ इस यूनिवर्स का, इस ब्रह्मांड का जिसने मुझे ये जीवन दिया। मैं थैंकफुल हूँ कि आपने मेरे को इतनी अच्छी सोच दी और मेरी इतनी अच्छी जॉब लगी। जो भी आप चाहते हैं उस चीज को प्रेजेंट में बोलिए कि मैं थैंक यू हूँ, मैं मुझे ये मिल रहा है, मैं थैंक यू हूँ, मुझे ये मिल रहा है, मेरी सोच बहुत अच्छी है, मैं वो चीज कर रही हूँ, मैं बहुत खुश हूँ अपनी जिंदगी में, मैं उस मुकाम पे खुद को देख रही हूँ। यानी कि सब चीजें प्रेजेंट में बोलिए और आपकी लाइफ में सब बहुत अच्छा होगा। फुल मून डे है, आज shrad poornima है, खीर बनाइए, उसको छत पे रख दीजिए कवर करके। बिलीव कीजिए इन चीजों पर, है ना। आज के दिन दोस्तों आपकी इच्छाएं सब पूरी होंगी, बिलीव करके चलिए। खीर बनाइए, भगवान को भोग लगाइए, प्रार्थना कीजिए आपको क्या चाहिए जीवन में, क्या नहीं चाहिए। हम जब नेगेटिव नेगेटिव चीजें मांगते हैं तो वही चीजें तो हमारे दिमाग में आएंगी और वही हमें मिलेंगी। हम अच्छा कुछ मांगते ही नहीं है, तो अच्छा मांगिए दोस्तों। जब आप मेरी वीडियो पे आ गए हो, इट मीन्स आपको यूनिवर्स भी पीछे से पुश कर रही है कि जा, अब तेरी लाइफ में अच्छा होगा, क्योंकि तू अपनी सोच बदलने वाला है। और जब हम सोच बदलते हैं ना, तो हमारी जिंदगी में वाकई अच्छा होता है। तो दोस्तों, आपको अपनी जिंदगी खुद ही बदलनी है, कोई और तो बदलेगा नहीं। आप अपनी जिंदगी के सारथी हो, तो आपके हाथों में ही है अपने विचारों पर कंट्रोल करना, अच्छी सोच रखना और भगवान का हर पल थैंक यू बोलते जाना, है ना। फिर आपको मार्गदर्शन भी मिलेगा, आपको आपकी मंजिल भी मिलेगी, आपको आपकी लाइफ में खुशियां भी मिलेंगी। तो खीर तो जरूर से बनाइएगा, उसको रोशनी में रखिएगा। चंद्रमा की आज फुल मून डे है, तो आज ऐसा लगेगा कि चंद्रमा बिल्कुल जगमगा रहा है। वो जो खीर होती है ना, वो प्रसाद रूप में सब लोग लीजिएगा और विश मांगिएगा कि क्या आप अपनी लाइफ में करना चाह रहे हैं, क्या आपको चाहिए अपनी जिंदगी में। प्रसाद ग्रहण जब करें तो मैनिफेस्ट आज के दिन जरूर से कीजिएगा। shrad poornima के दिन हम जो भी इच्छा मांगते हैं वो सब पूरी होती हैं। ध्यान से खीर जरूर से बनाइएगा और उसको छत पे रखिएगा। आधा घंटा एक घंटा उसको रखने के बाद बारह बजे से पहले कान्हा जी को भोग लगाने के बाद उस प्रसाद रूप में सभी घर के मेंबर्स उसको लीजिएगा और विशेष मांगना बिल्कुल भी नहीं भूलना जो भी आपको आपकी लाइफ में चाहिए। दोस्तों, हमें करना है अपनी लाइफ में ग्रो, हमें पानी है मंजिल, चलना पड़ेगा अपने विचारों को और वो पहल तो आपको करनी ही पड़ेगी। पॉजिटिव हो जाइए, कुछ नहीं रखा दोस्तों नेगेटिविटी में। क्यों ही सोचना इनविजिबल चीजों के बारे में, विजिबल चीजों के बारे में सोचिए ना, जो है उसके बारे में सोचिए, जो नहीं है उसके बारे में मत सोचिए। और manifestation पर बिलीव करना सीखिए कि चीजें होती हैं जैसा जैसा हम अपनी लाइफ में चाहते हैं। जब जब आप मैनिफेस्ट करना सीख जाएंगे, manifestation पर काम करेंगे, आपको यकीन हो जाएगा कि वास्तव में चीजें सब हमारे कंट्रोल में है और हम अपनी लाइफ में कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी पा सकते हैं। तो बिलीव बहुत बड़ी चीज होती है दोस्तों। दोस्तों देखिए, हमारा काम है आप तक अपनी बात को पहुंचाना और हम चाहते हैं कि भाई सबकी इच्छाएं पूरी हों, सब अपनी जिंदगी में आगे बढ़ें, सबकी जिंदगी खुशहाल से भरी हो। तो हर पल यूनिवर्स को थैंक यू बोलते रहिए, जहां सुबह शाम थैंक यू बोलते रहिए। जब भी कोई भी चीज आपको मिले तो थैंक यू यूनिवर्स, आपको खुशी मिल रही है, थैंक यू यूनिवर्स, आप जिंदगी में आगे बढ़ रहे हो, थैंक यू यूनिवर्स. यानी कि हर चीज के लिए थैंक यू बोलना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा इस ब्रह्मांड को। तो आई होप दोस्तों मेरी बातें आपको समझ आ रही होंगी, जो भी मैं कहना चाह रही हूँ। सिर्फ एक लाइन में बोलूंगी कि सारा यहाँ का खेल है, इसको अच्छे ऑर्डर दीजिए और देखिए अपनी जिंदगी में क्या बदलाव आते हैं, है ना। जब हम यहाँ से बेकार हो जाते हैं तो वही चीजें हमारी हमारे मुंह से भी निकलती हैं, हमारे हाथों से वही काम होते हैं। तो हमारी बॉडी कहाँ से कंट्रोल होती है? यहाँ से। और हमारी जिंदगी जिंदगी कहाँ से कंट्रोल होती है? यूनिवर्स, ब्रह्मांड से। तो क्यों ना हम डायरेक्ट यूनिवर्स से कनेक्ट हो जाएं, क्यों ना हम उनकी शरण में चले जाएं और क्यों ना हमें हम उनसे वो चीज मांगें जो हमारे मन के अंदर है और पूरी जरूर से होगी। कर्म करते रहिए, क्योंकि कर्म पे डिपेंड होता है हमारा जीवन। कर्म से पता चलता है कि क्या हमारे जीवन में हम करने वाले हैं और क्या हमारे साथ होगा। तो कर्म अच्छे रखिए, भगवान का थैंक यू बोलते रहिए, राधा रानी की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो चलिए दोस्तों, आप सभी को shrad poornima की बहुत सारी शुभकामनाएं, सबकी इच्छाएं पूरी हों, सब अपने जीवन में तरक्की करें, स्वस्थ रहें। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मिलती हूँ नई वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए और फैमिली फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, खुश रहिए, खुशियां बांटिए। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।